नंबर तीन, काली मिट्टी यानी black soil. इसे लावा मिट्टी भी कहते हैं क्योंकि यह लावा के विखंडन, विखराव एवं जमाव से निर्मित हुई है। इस मिट्टी का विस्तार मुख्यतया दक्कन के पठार पर है, इसलिए इसे Deccan trap स्वाइल भी कहते हैं। यह कपास के लिए सर्वोत्तम मिट्टी है। इस मिट्टी की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी अच्छी होती है। कपास की जड़ों को पर्याप्त मात्रा में पानी चाहिए, इसलिए ये मिट्टी कम वर्षा में भी कॉटन की जड़ों में नमी बनाए रखती है। इस कारण इसे cotton black soil भी कहते हैं। इसे रेगुर मिट्टी भी कहते हैं। रेगुर Maharashtra में काली मिट्टी की स्थानीय संज्ञा है। इसमें लौहांश की अधिकता होती है तथा ह्यूमस का अभाव होता है। लौहांशों की अधिकता के कारण ही इस मिट्टी का रंग काला होता है। लौहांशों की अधिकता के कारण ही दरार युक्त होना एवं चिपकदार होना यानी क्रैकी एंड स्टिकी इसकी विशेषता है। प्रथम वर्षा के पश्चात जुताई करना आवश्यक है, अन्यथा दरारें पड़ जाती हैं और जुताई करना कठिन हो जाता है। इस मिट्टी का विस्तार पंद्रह दशमलव दो प्रतिशत अर्थात पाँच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर है। यह मुख्यतः गुजरात, Maharashtra एवं आंध्र प्रदेश में पाई जाती है। मध्य प्रदेश के मालवा के पठार पर भी यह मिट्टी प्रचुर मात्रा में पाई जाती है।